बिजनौर में इन दिनों पानी की व्यवस्था इतनी बदहाल है कि नगर के महला चार्शीरी में पिछले एक साल से लगी पानी की मशीन में ना तो फ्रिज ही लगा है और नहीं टंकी ही लगी इलाके के इस में इन चराहे पर पानी की टंकी के नापर महस टंकी का शोपीस बना खोका ही खड़ा है ऐसे में इस इलाके के लोगों को पानी के लिए दोधर बटकना पड़ रहा है इस्थाने लोगों की माने तो पानी की ये टंकी पिछले एक साल से खराब पड़ी है लेकिन नगरपारा के पशासर इस और धान देने को तयार नहीं है भीशर गर्मी में भी कि ये टंकी शोपेज वनी खड़ी है इस ताने लोगों ने इलाके में पानी की समचे दवस्ता करानी की मांग की है प्रिजनौर से तुशार वर्मा की रिपोर्ट जी का नाम आपका अजर अलीजी ये जो ठंकी रखी है इसके बारे में बताईए ये एक साल से खराब कि चेरमेंस आप से सिखात करी उन्होंने नहीं सुनके दी मिंबर्स आप से गया उन्होंने नहीं सुनके दिया निकले